नमस्कार, ई-दिना में आपका स्वागत है। ई-दिना की एक्जिट पोल को चुनौती। जी हाँ, आपने सही सुना। ई-दिना जो एक बैंगलोर बेस्ड मीडिया संस्थान है, उन्होंने एक्जिट पोल की विश्वसनीयता को चैलेंज किया है, ख़ास तौर पे कर्नाटका के नंबर्स को लेके। ये इसे अपने सर्वे और प्री पोल के आधार पर चैलेंज कर रहे हैं। एक तारीख को चुनाव समाप्त हुआ और शाम से एक्जिट पोल्स की बाढ़ जैसे आ गई और इस बाढ़ में सब टीवी चैनल्स बहसे गए। यहाँ तक कि अगले दिन के अखबारों में भी पहले पन्ने की हेडलाइन इसे बना दिया गया। ऐसा लग रहा है कि एक्जिट पोल को ही एग्जैक्ट पोल बनाने की तैयारी चल रही है। बिना चेक किए तो हम घड़ी भी नहीं खरीदते, तो ये तो विश्व की सबसे बड़ी डेमोक्रेसी है जिसमें आठ नौ कंपनियों में कुछ हजार लोगों का सर्वे करके इसे सौ करोड़ के जनता का जनादेश बता दिया जाता है। इस विश्वास के क्या मानक हैं? सिर्फ इसलिए कि ये कंपनियां कई साल से एक्जिट पोल्स कर रही हैं और इनका कई चैनल्स के साथ टाई अप है। एक्जिट पोल कई बार सही होते हैं और कई बार गलत भी होते हैं। ई-दिना की रिसर्च टीम जो काफ़ी समय से कर्नाटका में सर्वे कर रही है, उनका कहना है कि कर्नाटका को लेके ये एक्जिट पोल्स गलत हैं। तो आइए हम बात करते हैं भरत हेब्बाल से, जो कि ई-दिना रिसर्च टीम के हेड हैं। भरत, आपका स्वागत है ई-दिना में। आ, इस चैलेंज का क्या मतलब है?
जब चुनाव ख़त्म हुआ जून फर्स्ट को, तब इवनिंग से आने लगा एक्जिट पोल के आंकड़े आने लगा। ये कुछ सिंक्रोनाइज वे में आने लगा। वो अलग बात है कि सभी का आंकड़े ज़्यादा मीन डिफरेंस नहीं था।
डिफरेंस नहीं है,
थ्री फोर्टी से फोर हंड्रेड तक ऐसी एक दो। इसमें हम आ, हैरान थे कि एक भी ऐसा नहीं है कि मतलब एक्सेप्शनल रिजल्ट आया हो। मतलब आ सकता है ना कि सभी सबके सभी 340 टू 400 इसी रेंज में या आसपास की रेंज में आंकड़े दिए। तो हमने सोचा कि हम भी सर्वे कर रहे हैं कि कर्नाटका की आंकड़े क्या है। जनरली ये जो भी एक्जिट पोल चलता है या अभी अब तक जो भी चला है, सी एस डी एस अपना डेटा पूरा वेबसाइट में डालते हैं। तो ऐसी हमने बहुत सारा वेबसाइट्स को, ये जो भी टुडेस चाणक्य हो या axis myIndia हो या इन सब को हमने ढूंढा और किसी का मतलब डेटा नहीं है, डेटा नहीं है कितने, हाँ, क्या सैम्पलिंग था, क्या मेथोडोलॉजी था और कैसे उसको डेमोग्राफिक्स था और जिसकी नतीजे से ये आंकड़े आए हैं।
एक्सेस किसी का डेटा नहीं है, किसी ने भी डेटा अपना बाहर नहीं।
जब लोकतंत्र के बारे में बात करते हैं तो हमें क्रेडिबल होना चाहिए, उस क्रेडिबिलिटी के लिए ट्रांसपेरेंसी होना चाहिए और वो विश्वास को लेने के लिए हम कैसे ये प्रोसेस किया, हमने कैसे ये किया, ऐसे आ, पूछना पड़ेगा। तो हम जब हम ढूंढ रहे थे, किसी का नहीं है, axis myIndia का ही मिला हमें कि वो कैसे किए हैं और वो ट्रांसपेरेंट वे में सब कुछ बताए हैं। लेकिन कर्नाटका के आंकड़े उन उनमें जो भी दिया है वो देख के हमें आश्चर्य हुआ, पहला आश्चर्य हुआ क्योंकि क्योंकि एक एक साल से पहले हम पहले से ही हम सर्वे करते आ रहे हैं कर्नाटका में।
क्यों आपको आश्चर्य हुआ? आपको विश्वास क्यों नहीं हुआ उनके डेटा पे?
ऐसा नहीं है कि वो Congress सॉरी BJP और JDS का वोट शेयर 55% हो सके।
जी।
तो ये मेन था कि ये इम्पॉसिबल है। कर्नाटका के इस, इस, इस जो स्टडी किए हैं एक साल से, उसको देख के ये 55% वोट शेयर इम्पॉसिबल है।
क्यों आपको इम्पॉसिबल लग रहा है?
क्योंकि हमने सर्वे प्री पोल भी सर्वे किए हैं, दो बड़े सर्वे किए हैं, one more than one lakh sample से इसका सर्वे किए हैं, और जब चुनाव चल रहा था तभी सर्वे कंटिन्यूसली कर रहे हैं, और पोस्ट इलेक्शन भी हमें सर्वे किए हैं कि अगर इस तरफ उस तरफ गया होगा या कुछ वो आंकड़े को हमें चेक करने के लिए। इन तीनों चीज़ों में Congress 2% आगे है, 1% से 2% आगे है, कुछ कुछ क्षेत्र में Congress पीछे है। ये हम ऑलमोस्ट 28 कॉन्स्टिट्यूएंसी में हमने सर्वे किए हैं। तो on an average Congress is 1 to 2% ahead of uh, BJP, BJP JDS alliance in entire Karnataka.
तो आप ये कह रहे हैं कि ये जो वोट शेयर बता रहे हैं वो इतनी सीटों में ट्रांसलेट नहीं हो सकता है जैसा कि ये सारे एक्जिट पोल्स दिखा रहे हैं कर्नाटका के बारे में।
बिल्कुल बिल्कुल
तो आपको ये भी लगता है कि वोट शेयर और सीटों के बारे में जो सीट नंबर दिए जा रहे हैं वो एक सही मानक नहीं है? वोट शेयर बोल सकते हैं लेकिन वो इतनी सीटें जीतेंगे ये थोड़ा
मानक नहीं, ये नहीं है, क्योंकि Congress को 41% दिए हैं और 55% BJP JDS को दिए हैं। ये हमारी जो भी स्टडी है last more than one year से, ये इम्पॉसिबल है। ये हम क्लियरली बताना चाहते हैं और हम ढूंढ रहे थे कि इसका वजह क्या हो सकता है। जब हमने ढूंढा और डेमोग्राफिक्स देखा कि यहाँ बोला गया है थर्टी वन परसेंट वुमन रिप्रेजेंटेशन है पूरा सर्वे में, 5.8 लाख सैंपल साइज में थर्टी वन परसेंट वुमन रिप्रेजेंटेशन है, 69% मेन रिप्रेजेंटेशन है। ये तो जो भी सर्वे करते हैं पहला ये होना चाहिए, ये डेमोग्राफिक्स सही होना चाहिए। जो भी हम भी सर्वे सर्वे करते हैं, अगर 40 के बीच 40% वुमन रिप्रेजेंटेशन है तो हम वेटेज डाल सकते हैं। Axis myIndia clearly said that they have extrapolated to 50-50%, लेकिन ये सैम्पलिंग ही गलत होगा तो 50 50% ये अगर एक्स्ट्रापोलेट भी करेंगे ये रॉन्ग होगा। और ये भी उन्होंने बताया है कि वुमेन वोटर्स 2% ज़्यादा वोट करते हैं BJP को Congress से, लेकिन कर्नाटका में 12% women vote more to Congress than BJP. तो इनका आंकड़े क्या है, मतलब वो कॉन्स्टिट्यूएंसी वाइज आंकड़े से ये, ये किए हैं, वेटेज डाले हैं, या आ, मतलब ऑल ओवर इंडिया एक नहीं है ना। North India behaves in different way, East India behaves in a different way, South India behaves in a different way, Maharashtra, this entire central India also behaves in a different way. In one shot they have said 2% women vote कि ओवरऑल इंडिया में।
overall India के बारे में बोल दिया है। इसमें मैं एक बात और ऐड करना चाहूँगी, जैसा कि आपने पहले बोला कि आप एक साल से सर्वे कर रहे हैं आपका संस्थान ई-दिना ने कर्नाटक, पिछले साल कर्नाटका के जो असेंबली इलेक्शन थे उसमें भी सर्वे किया था और उनका सर्वे ऑलमोस्ट एक्यूरेट फिगर था, जबकि बाकी एक्जिट पोल्स जो फिगर दे रहे थे वो असली नंबर के बहुत दूर दूर तक सही नहीं था। तो जहाँ तक क्रेडिबिलिटी की बात आती है, एक क्रेडिबल संस्थान है ई-दिना जिन्होंने ये सर्वे किया और भी बहुत टाइम से सर्वे कर रहे हैं अलग-अलग चीज़ों के लिए। अब मैं नेक्स्ट आप इसी बात को एक्सटेंड करते हुए जो आपने कहा महिलाओं का नंबर इतना है, इस सर्वे में ऐसा दिखाया जा रहा है, तो महिलाओं का इन्होंने इतना परसेंटेज लिया, सिर्फ महिलाएं, अगर हम 50% महिलाएं भी कहें इस देश में हैं तो भी ये एक्स्ट्रापोलेशन है। और एक जो सवाल बार-बार उठता है कि जो सर्वे मेथोडोलॉजी इंडिया में है कि एक्जिट पोल इंडिया में जिस तरह कंडक्ट किए जाते हैं वो एक रिप्रेजेंटेटिव सैंपल उनका लेना बहुत मुश्किल है, क्योंकि इंडिया बहुत ही एक डाइवर्स कंट्री है, अलग-अलग क्षेत्र हैं, राज्य हैं, अलग भाषाएं हैं, कास्ट हैं, जेंडर हैं। कई बार लोग लेने जा रहे हैं और उस वक्त महिलाएं ज़्यादा ना बोलें या कुछ वोटर डर के मारे, उनके भी बायसेस होते हैं, वो आपको जो वोटर जो पोलस्टर पूछ रहे हैं वैसा ही जवाब दे दें। तो ये बहुत सारी चीज़ें हैं जो वेरिएबिलिटी ला सकती हैं। सिर्फ एक जेंडर महिलाओं का ही नहीं है। आपने ये आपने अपने पहले इंटरव्यू में भी बात की कि पढ़े लिखे कितने लोग हैं, साक्षर, साक्षर कितने लोग हैं, तो ये सब आप थोड़ा इस पे इलेबोरेट करेंगे कि और भी क्या-क्या चीज़ें हैं जिनसे अंतर आ सकता है।
इसमें मतलब मैं पूरा नहीं जाना चाहता हूँ, सिर्फ दो चीज़ के बारे में बोलना चाहता हूँ। एक जेंडर का है, जेंडर का thirty percent, thirty one percent है, तो साउथ इंडियन रिप्रेजेंटेशन में वुमन ज़्यादा हो सकते हैं, ये, ये मेरा मतलब गेस है, क्योंकि यहाँ ज़्यादा हो सकता है, नॉर्थ में कम हो सकता है। अगर नॉर्थ में कम है तो 31% भी कम गए होंगे, तो वो 31% से कम, 25% से कम हो, हो जाएंगे, तो आपका सैंपल बहुत इंपॉर्टेंट हो, हो जाएगा कि किस, किन किन महिलाओं को आपने बात किए हैं, अर्बन एजुकेटेड या एजुकेटेड या पिछड़े हो या आदिवासी हो, इन सब का आपको तुलना करना, करना पड़ेगा कि ये सैंपल सही है, मतलब इक्वल रिप्रेजेंटेशन सही है, रिप्रेजेंटेटिव है। अगर ये नहीं होता तो ये बहुत एरर्स लाएगा अपने आंकड़े में, और वो गलती most of them it will be on the erroneous side. So जो भी जित, जितना भी इंक्लूडिंग ई-दिना जो भी हम सर्वे कर रहे हैं प्रश्नातीत नहीं है।
डेमोक्रेसी में सबको, हाँ, it's not beyond question and transparency is the key in what you call democracy.
It's not beyond question.
So if anything that is been put out, it should be questioned and it should be scrutinized and reviewed. And my, uh, my मेरा विनती यही है कि जो भी एक्जिट पोल अब तक uh, खुलासा किए किए हैं संस्थाएं, वो कैसे मेथोडोलॉजी किया, किससे बात किया और कैसे वो प्रश्न पूछा गया था, और ये ये सब अगर देंगे तो इसका और क्रेडिबिलिटी बढ़ेगा।
बढ़ेगा।
नहीं तो ऑलरेडी आपको पता है गोदी मीडिया क्या कैसा वेपनाइज हुआ है, पूरा मीडिया को ही वेपनाइज करके गोदी मीडिया बना दिया गया है। अभी ये एक्जिट पोल को भी ये वेपनाइज करके आ, का कोशिश चल रहा है, ये हमारा आ, मतलब डाउट है। तो इसके लिए हम कर्नाटका को लेके, हम दू, दूसरे राज्यों का नहीं बोल रहे हैं, कर्नाटका राज्य का ही बोल रहे हैं कि इसमें गलती है कि हम चैलेंज कर सकते हैं, ये आंकड़ा कर्नाटका का गलत होगा।
तो आप अपने चैलेंज में आप अपना डेटा रखेंगे और आप उनसे भी उम्मीद कर रहे हैं जो एक्जिट पोल जिन्होंने अनाउंस किए हैं कि वो भी अपना डेटा सामने रखें। इतनी बड़ी बात अगर कही है तो इसमें ट्रांसपेरेंसी, पारदर्शिता की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। ये हमारे देश का सवाल है और कई बार जब इस तरह के सर्वे किए जाते हैं तो उनकी क्रेडिबिलिटी को, उस विश्वसनीयता को बढ़ाने के लिए ज़्यादा अच्छा रहता है अगर सब चीज़ लोगों के सामने रहे, लोग अपने आप ये चीज़ डिसाइड कर सकें।
ए, एक और भूल गया, तीन percent are not gone to school, लेकिन इंडिया का आंकड़ा ये है 26% तक इंडिया का आंकड़ा ये बोलता है कि साक्षरता में वो पीछे हैं या स्कूल नहीं गए हैं। तो ये 15% under representation of uneducated also is there, whereas uneducated are generally poor and they vote more. When you miss this sample, इस इन इसके इसके बारे में axis myIndia का कोई uh, नहीं, वो जनरली डिस्क्लेमर कुछ नहीं है।
जवाब नहीं, डिस्क्लेमर जैसा कुछ नहीं है।
तो इस, इस इससे भी हमें पता चलता है कि रिप्रेजेंटेशन में अगर गलती हुआ है, ये प्रदीप गुप्ता जी का बुक में यही बताया गया है कि ये हाउ इंडिया वोट्स, हाँ, उस उसमें यही बताया जाता है अगर वो गलत हो गया सब कुछ गलत हो, हो जाता है।
कौन सी बुक है? अच्छा,
तो यही कॉन्ट्रडिक्शन है हमारा भी।
अपनी ही बात पे खरे नहीं उतर रहे हैं इन एक्जिट पोल्स।
हाँ, और एक चीज़ है, प्रदीप गुप्ता जी ने ही अपने बुक में यही बताया है कि 2016 में तमिलनाडु के इलेक्शन में उनका एक्जिट पोल में क्यों गलत हो गए हैं। उन्होंने बोला कि जेंडर, महिलाओं को कम बात किया, इसलिए उनको ऐसा नतीजा आया या आंकड़े आया कि डीएमके विन हो रहा है, लेकिन female voters generally preferred Jayalalithaa more than DMK. So that was the key thing, and ADMK won instead of DMK that uh, uh, Axis myIndia predicted. I mean, I'm not saying that we are uh, everything and we are like uh, correct, all those things. But then uh, Axis myIndia was also seven times it has gone wrong. In seven elections they have gone wrong. It is not like uh, uh,
लेकिन इस बार तो वो ऐसे दिखा रहे हैं सब चैनल्स पे, अगर आप देखें एक्जिट पोल्स को, वो ऐसे दिखा रहे हैं कि इस पे कोई सवाल ही नहीं उठाया जा सकता है।
वही वही मतलब
यही ये जो एक्जिट पोल नहीं है, एग्जैक्ट पोल है।
<laughs> नहीं, ये आ, उनका हाइलाइट्स, सर्वे हाइलाइट्स बोल के एक टिप्पणी दिया है उन्होंने, उनमें मोदी का गुणगान इतना है, मतलब ये मैं, मतलब ये बायसेस दिखता है, डायरेक्टली दिखता है।
बायसेस, बायस दिखा रहा है।
ये लोग बोलते हैं फिफ्टीन हंड्रेड एंड फिफ्टी करोड़ लोगों को उल्लू नहीं बना सकते हैं, ये डेमोक्रेसी है। और वही टिप्पणी में लिखते हैं कि मोदी जैसा लीडर ऑपोजिशन में नहीं है। ये ये बहुत ही प्रजातंत्र के लिए बहुत ही डेंजरस ये एग्जाम्पल दे, दे रहे हैं कि बोल रहे हैं कि इंदिरा गांधी जब इमरजेंसी थोपा था इंडिया पे, कोई ऑपोजिशन का लीडर नहीं था, तो कैसे इंदिरा गांधी हार गई इलेक्शन में। वही वाजपेयी जब पूरा पॉपुलर थे और इंडिया शाइनिंग कर रहे थे टू दो हज़ार चार में, सब सब बोल रहे थे वाजपेयी आ जाएंगे, वाजपेयी आ जाएंगे, तो हारे ना।
2004।
मतलब ये एग्जाम्पल, live एग्जाम्पल्स है हमारे पास कि ये बोलना, ये parroting of the mainstream media narrative into exit polls, this is what is being observed by somebody who is doing survey on the ground. We, we not only do uh, election survey, we do social survey, we do many kind of surveys, and we have some kind of uh, knowledge about this. So with this knowledge, we are asking, uh, let us discuss and resolve this. Like we can, if we can, if we can learn something from you, well and good. And if you are right, we'll accept that uh, you are right and we'll learn. If we are right, then they have to be ready for learning from us.
तो एक सवाल और उठता है कि ये जो संस्थान है ये अपने आप को बहुत क्रेडिबल बोल रहे हैं, इतना चाह रहे हैं कि इतना उन्हें अपने इस पे भरोसा है कि उन्होंने रॉ डेटा क्या कुछ बहुत ही कम, किसी संस्थान ने डेटा नहीं दिया, सिर्फ axis myIndia ने डेटा दिया है। तो इस पे तो इनकी विश्वसनीयता पे और दाग लग सकता है, तो वो क्यों ऐसी कोई चीज़ करेंगे?
नहीं, मैं पहला कंग्रेचुलेट करना चाहता हूँ axis myIndia, क्योंकि उन्होंने एटलीस्ट वो लगाया, मतलब डेटा दिया।
थोड़ा बहुत डेटा दिया है उन्होंने, हाँ।
बाकी लोगों ने डेटा ही नहीं दिया, कैसे किया सर्वे वो कुछ नहीं बोल रहे हैं। वो भी इन टुडेज चाणक्य बोल रहे हैं कि हमने 2014 में भी करेक्ट एस्टिमेट किया था, 2019 में भी एस्टिमेट किया था।
तो वैसा ही 2024 में भी आएगा।
हाँ, तो क्यों इलेक्शन क्यों करें, तो एक्जिट पोल ऐसी बना के जीता सकते हैं ना, ऐसा नहीं है ना।
लोकतंत्र ऐसा नहीं है सब पिछड़े का, आदिवासी का या रिच का, पुअर, सबका, महिलाओं का, सबका लेना, राय लेना चाहिए और डेमोक्रेटिक प्रोसेस को स्ट्रेंथन करना चाहिए। ये वन शॉट में, क्लीन स्वीप में नहीं ये ये जीत गए हैं, ये हार गए हैं, ये ऐसी देना प्रजातंत्र के लिए बहुत डेंजरस है।
जी। जिस तरह से ये बातें कही जा रही हैं, ऐसा लग रहा है कि रिजल्ट पहले डिक्लेयर कर दिया है और एग्ज़ाम देने बाद में गए हैं, अभी काउंटिंग हुई नहीं है, मार्क्स चेक नहीं हुए हैं, लेकिन पहले से ही रिपोर्ट कार्ड तय करके जनता के सामने रख दी गई है और जनता से उम्मीद की जा रही है कि वो इसी एक्जिट पोल को एक्सेप्ट कर लें। इस चैलेंज को हमें गंभीरता से लेना चाहिए और इस तरह के चैलेंजेस एक्जिट पोल की आगे की पारदर्शिता को भी और बढ़ाएंगे। और ये चैलेंज इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि देश का लोकतंत्र खतरे में है। जनतंत्र में जन की बात हो, स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव हो और जनादेश की विजय हो। इसी उम्मीद के साथ हम विदा लेते हैं। भरत, आपका बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में आने के लिए और इसी तरह eedina डॉट कॉम को देखते रहिए।
ಮತ್ತಷ್ಟು ವಿಶೇಷ ವಿಡಿಯೋಗಳನ್ನು ನೋಡಲು ಮತ್ತು ಹೊಸ ವಿಡಿಯೋಗಳ ಬಗ್ಗೆ ತಿಳಿಯಲು
Eedina dot com YouTube channel subscribe ಮಾಡಿ.
ಮತ್ತು ಬೆಲ್ ಐಕಾನ್ ಕ್ಲಿಕ್ ಮಾಡಿ.